अल्यारम नरीम अस्सलाम अलेकुम रह्मत अल्लाबरकातों अल्या थीक शून इंशाला आप लोग भी ठीक होंगी तो आज बनाने वाली हूं काले इम्री चिकन टिका तो यहां पर हमने लिया है साथ सो पचास ग्राम चिकन है इस तरह समने पीसेस कर लिया है यह देखिए इत अध्राफ लसुन का पेस्ट है डिया टेवली स्पूनी हमने लिया है करिस्किया हुआ काली मिरीच और यह है स्वादनुसान नमाद सासे पले इंस तक तीन चारों चीजों को में डाल दूंगी और इसको मिला के पंदर 20 मिनिट के लिए छोड़ दूंगी और तब तक शिकन कि यहां चर्य तो जिए च्छीए हैं को मिला लेती है कि अपमें दूसरी तरफ जालें जो इसके शिकन व्रीम करने वाली हूँ चिकन में मसाला में मिलाने वाली मूह में आपको दिखा देते हूं यहां पे इमने लिया है छाट अभी टेबल इस पूनी सी चमस से अमने भर क अब चाहटेवी स्पून दही दही बिल्कुल गाड़ी है यह आप देख सकती है इस तरह से होने चाहिए अगर नहीं पतली तो इसको जो है मलमल के कपड़े में रख दीजिए एक दो बंड़ दक छोड़ दीजिए तो इस दम पूरा पानी इसका निकल जाएगा गाड़ी हो यहां पर हमने लिए है भी इस है जो है काजू लिये थे हमने इसको गरम पनी में भीगा दिए था उसके बाद इसको आजा है इसको अधार हंड़ा साथ पेष्ट बना ली आप देख सकती है ठीक है और यहां हमने कुछ माबट अधा नमग ङफ़ा नमाग आप दिखा दिख गरम मसाला, दो टीजबून धनिया पॉडर, जीरा पॉडर, यह पर लिया है यह जो क्या बलते इसको इलाइची पॉडर, यह पर लिया है वन टीजबून हमने कसूरी मेती, अब इन सब चीजों को एक साथ मिला लेती हूं, यहां पर हमने तसला लिया इसमें डाल दूंगी इ यहां पर हमने जो काजो का पेश्ट भी लिया है वह भी डाल देते हूं, अच्छे से अब इसको इन सब चीजों को अच्छे से मिला लूँगी, हमने सारे मसाले को अच्छे से मिला दी है, क्या करूंगी तो यहां पर 15-20 मिनट हो गया है इसको रखे हुए तो आब में इसक अच्छे से निचोड़ा है तो इस तरह देखिए इतना पानी निकला है आपको पानी को तो बिल्कुल निचोड़के ही डालना है चिकन को मैंने दोनों हाथ से दबा दबा के निकाला अब इसको चली अच्छे से मिला लेती हूं वापस से ऑफिस में में जो है स्मोक देने अच्छे से मिलाया अब इसमें गढ़्धा कर दिया है यहां पे में रखोंगी एक कटोरी और इसमें डालोंगी जलता हुआ कोईला रख दिया है और इसमें डाल दूंगी आप घी तेल कुछ भी डाल सकते हैं तो यह में पे तेल डाल रही हो और इसको बंद करके 5-6 मिनट के लिए चोड़ने के बाद पर आपको दिखाऊंगी और इसको में फ्रीजर में रख दूंगी में और नाइट रखने वाली हो आप चाहें तो इसके बाद आप फराई कर सकते हैं पर सेख सकते इसको ठीक है तो चलिए तो चलिए 5-6 मिनिट हो गया तो मैं इसको खुला इस से निकाल के 5-6 मिनिट गंटे के लिए आप जो है तीन से चार गंटा भी रखेंगी फिरीज के अंदर तो आपका वो पर अप्र पिखल जाएगा तो पानी पानी नहीं होगा तो यह देखिए अब इसको हमने बार किसमें रख दिया है इसको रख दिया जब हमको प्राई कर पानी बिल्कुल नहीं चुड़ेगा तो यहां पर हमारे पासे चिक हम इसमें लगाने वाले हैं तो सबसे पहले में जो है थोड़ी चीज और मिलाने वाली हूं इसलिए मैं बोलती हूं आपको मेरी वीडियो लाच तक देखा करें और मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कर ल आप इसमें तरह से एक एक पीस लेंगे और हम इसमें लगा देंगे आप इसमें तीन चार पांच जो भी लगा सकती है लगा लीजिए तो इहां पर तीन पीस लगा रही हूं इसी तरह से जो है चिक और चिक कर तयार कर लेंगे तो यहां पर दिखे हमने इस चिक सारी तयार प्राइपेन या तावे पर तेखिए तो हाइप अदम हाइप लेंपे आपको इसको खुब गरम करना है ताकि जो है आपका चिकन अच्छे से हो जाए तो चलिए मैं चिकन को रख रहे हूं इसमें इस तरह से यह देख रहे हैं कि एक साइड में 3-4 मिनट लग जाता इसको पखनी कि तीन से 4 मिनट हो गये तो इसको इस तरह से रहे हैं तो हम इन यहां पर मेडियम हाइप लेंग कर दिया है और यहां पर हमने आपको भूल गये होगे तो इसमें हमने ने कॉन्ट्रोर में डोटे बाइस्पून डाले हुए तो आप कॉनफलोर भी डाल सेथी हैं और यहां के आपको जो यहां के आपको जोगे नहीं डाल सेके आपको अधूर कर बताने अब इसका अब करें इसके प्रचाएं यहां पर देखे हमारी काली मेरी चिकन टिका बने कर रही हो चुका है तो अब मेरी वीडियो को एक फिर से आपस से मैं बता रही मैं वीडियो को लास्ट टेका करें इसलिए मैं कुछ चीजें बाद में डालती हूं एक करते हैं तो यहां पर मेरी वीडियो को लाइक से कमेंड से स्क्राइब कर दिया करें और द्वाओं मियाद रखा करें अल्हां आपीस बाबाई शीयो